Hi everyone, this is Pawan Sharma. फिर से आपके लिए चार ब्रेकआउट रेडी स्टॉक लेकर आया हूं। पहले तो हम रिकैप करेंगे लास्ट वीक के स्टॉक के बारे में, फिर मैं आपके लिए चार स्टॉक का डिस्कस करेंगे, उनके पीछे की रीजंस भी हम डिस्कस करेंगे कि इन स्टॉक को हमने क्यों पिक किया है, क्योंकि सबके रीजंस अलग-अलग होते हैं। किसी स्टॉक में आ, कोई कैंडल पैटर्न बना हुआ है, किसी स्टॉक के अंदर चार्ट पैटर्न हो सकता है, किसी स्टॉक में प्राइस एक्शन की मूवमेंट हो सकती है, कोई सीजनल स्टॉक हो सकता है। So depending upon several factors we pick them. लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का हम खास ध्यान रखते हैं, वो ये है कि इन स्टॉक के अंदर जो अपसाइड पोटेंशियल है वो ज़्यादा होना चाहिए और हमारा जो रिस्क फैक्टर है वो कम होना चाहिए। ये चीज़ मैं आपके लिए भी कहूँगा, कभी भी कोई स्टॉक कितना भी अच्छा क्यों ना लगे, आपके फ्रेंड ने बोला है, किसी ने बोला है, डज नॉट मैटर, लेकिन जब आप उस स्टॉक को पिक करते हैं, उस स्टॉक में टारगेट चाहे कितना भी बड़ा नजर आए, लेकिन अगर रिस्क बड़ा है ट्रेड मत लीजिएगा। टारगेट छोटा हो लेकिन रिस्क छोटा हो तो डेफिनेटली ट्रेड लेना चाहिए। गलत हुए तो छोटा सा लॉस तो होगा, अदरवाइज बड़े के लालच में एक बड़ा लॉस लेके बैठ गए, फिर महीने लगे रहेंगे उसको रिकवर करने के लिए, वो गलती आप मत कीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और वापस आते हैं चार्ट के ऊपर। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार पहला काम अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आपको हर रोज जो भी नया वीडियो आएगा उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। हम हर रोज आपके लिए डेली वीडियो डालते हैं, डेली एनालिसिस इंट्राडे के लिए, और पोर्टफोलियो का सीरीज आपको आ, हमने शुरू किया हुआ है फर्स्ट ऑफ जैन से कि कैसे कैसे आप अपने पोर्टफोलियो में स्टॉक्स ऐड करते हैं, किस क्राइटेरिया पे कीजिएगा। साथ में ये ब्रेकआउट वीकली स्टॉक्स भी होते हैं, Nifty analysis we do, bank Nifty analysis we do. तो इन सब वीडियोस के लिए आप अपने, और एजुकेशन वीडियो तो डेफिनेटली आती हैं आपके पास में, तो उन सब के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करेंगे तो काफ़ी सारे आपको लिंक्स मिलेंगे, जिसमें आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा फॉर लाइव अपडेट। एंड अगर आप सच में समझना चाहते हैं मार्केट को, लर्निंग करना चाहते हैं, तो swing trading के कोर्सेज आप हमारे पास अवेलेबल है इंट्राडे के लिए, कंप्लीट technical analysis के कोर्सेज अवेलेबल है, उसके लिए आप हमें ज्वाइन करते हैं voodoo trading dot in website के ऊपर, या फिर आप हमारा मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके अलावा कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेंगे for our demat, you can also use as per your need. पहले रिकैप से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो स्टॉक था वो था वीआईपी इंडस्ट्री। तो वीआईपी इंडस्ट्री को हमने जब पिक किया था, इसमें हमारा जो स्टॉक का प्राइस था पिक करने वाला वो था 525 entry. So this is somewhere close to here. अगर आप यहां से देखेंगे तो यहां पर स्टॉक ने ऑलमोस्ट सिक्स परसेंट, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर महीने में आपको चार परसेंट आपके कैपिटल इन्वेस्टमेंट का रिटर्न मिलता है तो समझिए कि आप इंडिया के सबसे एलीट ग्रुप में अपने आप को प्लेस कर सकते हैं, क्योंकि चार परसेंट महीने का बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पर काफी अच्छा रिटर्न है ये। आप चाहें तो इसमें आप अपना स्टॉप लॉस 538 का रखकर होल्ड कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। मैं आपको इमीडिएट स्टॉप लॉस बता रहा हूं, तो आप यहाँ पर अपना 538 का स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं। उसके बाद में हमारा था क्रम्पटन। क्रम्पटन को हमने पिक किया था व्हेन इट वाज ट्रेडिंग 270, तो 270 का हम यहाँ पर रखते हैं, ये वाला हमारे पास में था, तो यहीं पर हमने इसको ब्रेकआउट पिक किया था। और उसके बाद में अगर आप चेक करते हैं यहाँ से अभी करंट क्लोजिंग 4% के आसपास है। क्रम्पटन में आप अपना स्टॉप लॉस 277 का लगाकर होल्ड कर सकते हैं। तो दोनों स्टॉक अभी आपके लिए होल्ड पे हैं। अगर आपको पैसे नहीं है आपके पास में ज़्यादा तो चाहे तो आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में हमारे पास नेटको फार्मा, नेटको फार्मा में 575 का हमारे पास में एंट्री था, तो 575 से अगर आप चेक करते हैं, so this is coming around here, यहाँ से चेक करेंगे तो ये भी 2% के आसपास में है और इतने अभी रिसेंटली हाई भी बनाया था, that was of 4.38%। तो आप देखिए जब भी आपका 4-5% के आसपास पहुंच जाता है तो प्रॉफिट बुक करना शुरू कर दीजिए। उसके ऊपर जाने के बाद चाहे तो अपने स्टॉप लॉस ऑन कॉस्ट लगाना शुरू कर दीजिए। तो यहाँ पर आप चाहें तो अपना ऑन कॉस्ट स्टॉप लॉस लेकर आ सकते हैं, अदरवाइज मैं कहूँगा यहाँ पर अपना फुल प्रॉफिट बुक करेंगे तो चलेगा। उसके बाद में हमारे पास अदानी पोर्ट, अदानी पोर्ट में हमारा टारगेट था 450 का। देखिए उसने रिसेंट हाई बनाया था 424 का और हमने इसको पिक किया था, अ, 1350 पे। दो ही दिन के अंदर अगर आप देखेंगे 5% के आसपास का रिटर्न मिल गया, which is very good. Of course now it is down, तो आपने ऑन कॉस्ट इसको लगा के, अ, होल्ड कर सकते हैं। अदरवाइज इतनी बड़ी मूवमेंट, जैसे मैंने कहा 4-5% के ऊपर स्टॉक चला जाता है, 4-5 तक टच कर लेता है, तो पार्शियल प्रॉफिट तो डेफिनेटली आपको बुक करना चाहिए। तो चारों स्टॉक ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं और यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिया कि किसको हमने होल्ड करना है, किसको हम क्विट कर सकते हैं। नेटको फार्मा क्विट करते हैं, बाकी ऑन कॉस्ट या जो भी हम लेवल डिस्कस किए हैं उसके अकॉर्डिंगली आप उनको होल्ड करते हैं। और ये investment एडवाइस नहीं है, यहाँ पर मैं आपको सिर्फ chart reading बता रहा हूँ। कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर कीजिएगा। चलिए, अ, अगले वीक के स्टॉक्स की बात भी करते हैं। नेक्स्ट वीक के लिए हमारा पहला पिक रहेगा B H E L। B H E L में देखिएगा रिसेंटली 270 का हाई बनाया था, उसके बाद एक फॉल किया, उसके बाद में यहाँ कंसोलिडेट किया और ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करने के बाद में ध्यान से देखिएगा इस जोन में लगातार ट्रेड कर रहा है और इस जोन के हाई के ऊपर, मतलब अगर पूरे जोन की बात करूं तो इस जोन को ब्रेक करके क्लोजिंग भी सबसे ऊपर दिया। देखिएगा ध्यान से, ये वाला सबके ऊपर क्लोजिंग है, विच इज ऑलमोस्ट गुड. हमारे लिए यहां पर, आ, जो बाई जोन बनेगा वो रहेगा 252 से लेके 255 का। मैं यहां पर एक चीज मैं आपको समझा रहा हूं, तो जो भी लोअर लेवल हम डिस्कस करते हैं आने वाले Videos के लिए भी, इसका मतलब ये होता है जब वो स्टॉक नीचे से ब्रेक करे उस लेवल को, ऐसा नहीं कि टच करे फिर भागे, टच करके भागा तो फिर आपके लिए ऊपर के लेवल ही जाएंगे। 256 भी कर सकते हैं, हो सकता है थोड़ा सा आपको, आ, क्वेश्चन मिल जाए, तो ऊपर नीचे से टच करके उसको ब्रेक करके री अचीव करे तभी आपको 252 पे लेना होता है, अदरवाइज जो भी हमारा अपर लेवल होगा उसी पे आप एंटर करेंगे। ये होता है रेंज को या जोन को ट्रेड करना, क्योंकि इसके बाद में आपका कुछ नहीं तो एटलीस्ट स्टॉप लॉस छोटा बनेगा, तो स्टॉप लॉस आपका यहाँ बनेगा, जो रिसेंट लो है विच इज 240, I would say 45 का कर लीजिएगा, 246 का ये आपका स्टॉप लॉस बनेगा। पहला टारगेट मुझे एक्सपेक्टेड है यहाँ पर 275 का, और इसके ऊपर जाता है तो I would say ये हमारे आराम से 300 का टारगेट भी देकर जाएगा। तो पहला पिक हमारा रहेगा BHEL। नेक्स्ट हमारे पास में है IIFL। Recently bad news में था, उन्होंने सारी न्यूज़ को निगेट कर दिया है, in fact they come out clean also. उसके बाद देखिए एक बड़ा सा फॉल, ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो 50% का फॉल है। उसके बाद में उसने आराम से एक राउंडिंग बॉटम बनाया, उस जोन को ब्रेक किया और क्लोजिंग आज यहां पर हो गया। हमारे पास इसमें 399 से लेके 405 का एंट्री रहेगा। अभी करंट क्लोजिंग 401 का है, 401।
और वापस से वही लेवल नीचे से ब्रेक करेगा तो लोअर लेवल, अदरवाइज ऊपर साइड में ये लेवल। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा रखना पड़ेगा। आई वुड से अगर हम देखें 390 के आसपास का आपका स्टॉप लॉस बनेगा लगभग 3% से 2%। जैसे इसको ब्रेक करता है इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो आप इसको 395 पे शिफ्ट कर लीजिएगा। और इसमें जो हम एक्सपेक्टेड टारगेट है, मैं मुझे लग रहा है कि ये हमें जल्दी ही टारगेट देके जाएगा 440 एंड 460 के फर्स्ट और सेकंड टारगेट। इन केस लगातार राइज करे तो आप इसको होल्ड करके रखिएगा 50% बुक करके। ये भी एक बहुत बढ़िया स्टॉक है और वंस अगेन ये भी एक ब्रेकआउट है। वहां भी अगर आप देखेंगे तो हमने एक रेक्टेंगल ब्रेकआउट पिक किया था, यहां पर हमने उस ब्रेकआउट को ऑलरेडी जो हमारा फॉल के बाद में राउंडिंग बॉटम बना था उसके ब्रेक करने के बाद में उसने क्लोजिंग उसके ऊपर दिया है और एक साइकोलॉजिकल नंबर होता है जो 400 का है वो भी उसने क्लोज कर लिया है, इसीलिए हमने इसको पिक किया है। उसके बाद देखते हैं अगले स्टॉक को। ये है हमारे पास नाइका। नाइका में देखिएगा, पहले मैं एक यहाँ पर लाइन प्लॉट कर रहा हूँ and this is something like that. उसके बाद यहाँ पर देखिएगा ये वाला पार्ट यहाँ पर, सो, अब आपको थोड़ा सा क्लियर नजर आएगा। इसने इसी लेवल पे आके पहले भी ब्रेकआउट किया है, उसके बाद होल्ड किया एंड राइजेस बैक। यहाँ पे उसके बाद में जब नीचे फॉल किया इसी लेवल को होल्ड किया, अब इसने इसको ब्रेक करके लगातार यहाँ पर हिट कर रहा है। आ, तो आप ये कह सकते हैं 168 से लेके 170 की आपकी एंट्री रहेगी। इसके ऊपर जाने के बाद आप एंट्री करेंगे। स्टॉप लॉस अगर आप चाहें तो फिलहाल के लिए 163 का स्टॉप लॉस आप रखिएगा। ऊपर भागता है तो पहला टारगेट आई वुड एक्सपेक्ट 180 और उसके बाद में आपका 200 का सेकंड टारगेट निकल के आ रहा है। आ, ये रहेगा आपका नाइका के अंदर F S N e commerce ventures इसका दूसरा नाम रहेगा। इसके बाद में अगर अगले स्टॉक की बात करें, फोर्थ स्टॉक की, तो वो मेरे पास में है लॉयड्स मेटल। लॉयड्स मेटल में देखिएगा, मैं थोड़ा सा पीछे लेकर आ रहा हूं और यहां पर आपको नजर आएगा, एक लाइन ड्रॉ करूंगा, पहला लाइन हमारे पास ये आएगा, उसके बाद में सेकंड लाइन में ड्रॉ कर रहा हूं यहां पर। And if you look at here, यहां पर इसने पहले रेसिस्टेंस फेस किया, फिर कई बार इस जोन को होल्ड करने की कोशिश किया, फिर से अटैक किया, आज उसने उसके ऊपर क्लोज कर लिया है। और मुझे लगता है कि हमारे पास में ये एक जो थोड़ा सा हर्डल है विच इज 650 का हर्डल है, ये ब्रेक कर लेता है तो काफी अच्छी रिटर्न हमें मिलेंगे। तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि आप करंट जोन बना के रखिएगा विच इज 645 से लेके 650। नीचे से ब्रेक करेगा तो आई वुड से ठीक है 650 का मुझे थोड़ा सा ज्यादा क्लैरिटी लग रहा है कि इसके ऊपर जाके क्लोज कर लेता है तो मैं इसके ऊपर ज्यादा प्रेफर करूंगा, तो एक अच्छा सा हमारे लिए ब्रेकआउट बनेगा, क्योंकि कई बार फेल भी हो जाता है। और अगर हम इसकी बात करें लोअर साइड की तो आई वुड से यहां पर देखेंगे, सो करंट क्लोजिंग इसके पास में है 643 की, लो जो बनाया है फिर just check the low, low है हमारे पास 630 का, तो मैं 635 का आप इसमें अपना इमीडिएट स्टॉप लॉस रखिएगा। और टारगेट की बात करें तो मुझे लग रहा है कि पहला टारगेट ही हमारा 700 का यहाँ पर निकल के आ रहा है इन, आ, ये रहेगा हमारा लॉयड्स मेटल्स। तो गाइज ये है हमारे आने वाले वीक के लिए स्टॉक। और आप जो पुराने स्टॉक्स हैं उनमें जब भी स्टॉक आपका 4% क्रॉस कर जाता है, 3% के ऊपर जाने के बाद में 50% अपने स्टॉक्स को स्क्वायर ऑफ कर लीजिएगा, ताकि आपको वापस स्टॉक भी अगर नीचे गिरता है तो ऑन कॉस्ट निकलेंगे, ऑन कॉस्ट में भी आपका प्रॉफिट निकल के आएगा। सो जैसे आपने 500 क्वांटिटी लिया, उसमें से 250 आपने निकाल दिया और stop loss on cost shift कर दिया, तो आपका सारा काम हो जाएगा। तो ऐसे आप अपने ट्रेड को मैनेज कर सकते हैं। बाकी अगले ट्रेड्स के लिए फिर से मिलूंगा आपसे मैं। Until then take care guys, have a nice day, bye bye.